नमस्कार न्यूस वर्ल इंडिया देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ सुमनपाल राजधानी दिली में 10 किलोमीटर परती घंटे की रफ्तार से चल रही बरफीली हवाउने ठंड और ठेटरन बढ़ा दी है और वही दिली NCR कोहरे की घंटी चादर में जो है वो ढखा हुआ नजर आ रहा है सडकों पर गारियों के आवा गमन में कमी दिखाई दे रही है और पैदल चलने वाले रहगीर भी ना के बराबर दिख रहे है वही आपको बता दे कि अगले तीन घंटे तक ऐसा ही कोहरा चाया रहेगा और इसके बाद ये छटना शुरू होगा तापमान की बाद करें तो दिली का नयुंतन तापमान 9 डिग्री और अधिकतन तापमान 22 डिग्री सेल्सेस दर्च किया गया है और मौसम विभाग की माने तो आने वाले कुछ दिनों तक कोहरा इसी तरीके से चाया रहेगा और इसी खबर पर हमारे साथ दिली से बेरो हैड शायद मुवस्चिर हमारे से जुट चुके हैं अपना आगोश में लोगों को लिती जा रही है साथ दोर पर है कि कहीं आने वाले सीने भी दिन भी तुड़ा और कह सकते हैं बरफीले हो सकते हैं दिली NCR समित कई राज्यों में अलर्ड जारी किया गया है चाहिए वो यूपी हो हर्याना हो पंजाब हो या राज्स्तान का एरिया हो यहाँ पर अलर्ड जारी किया गया है आज सुबह तरके ही जो गेटर नोड़ा है गेटर नोड़ा एकस्पेसव पे एक बीशनल खाथसा बीसी को चलते हुआ है जिसको लेकर कई सारे अलर्ड जारी किये गया है दोसी तरफ बचाओ की बात करें तो खुद उतरपरदेश के मुक्मंदी युग्या इतनात ने सभी डियम को यादेश दिया है कि अलाव और जो ब्रैंड बसे रहे हैं उन पर रोजाना निग्रानी की जाए उन पर रख रखाओ के जिम्मेदारी डियम को दी गई है उन से स ईसदशा Yanis जिस तरह से अब कोहरे की वज़छे से सरे अ देरी से चल रहे हैं इस्व परिशानी के सामना करना पर है इदूर यूह सिफ्ट रहे जहाए उन की सूची जारी की जाकी आरी है दोसी तरफ पार्वाय जारी कि लेकिनों क्राणी करें तो सुची जारी की बात कर Pikachu तो सुबा के जो विजिबिटी है वो तक्रीबन 25 मीटर के आसपास के रहेगी तो जिसमें सुबा में जो हवाई आता आता है वो भी थोड़ा सा बाधित नदर आया क्योंकि विजिबिटी कम होने के चलते लैंडिंग और टेक आउप में थोड़ा प्रॉलम हुई जिसके वज कोहरे की एक लेयर जो एक परत है वो सुबा देखने को मिलती है ची अगर लोगों की बात करें तो लोग किस तरह से इतने ठंड में अपना बचाव कर रहे हैं देखे जिस तरीके से उता पदेश के अगर हम बात करें सुमन्त तो मुकमंतिरी ने सिधे तोर पर आदेश बीम काम भी देखने को मिला है लोग जातर अब जो रास्तों पर या वैसे रहते हैं जो स्लम एरियाज में रहते हैं वो जना जमा पर आलाव जला कर अपने इपासद कर रहे हैं जी शेयद आप हमारे सब बने देंगे आगे भी आप से अबडेट लेंगे तो दिली NCR में जबर दर्स तर कोहरा देखने को मिल रहा है और बता दें आपको कि विजिविल्टी सीरो होने की वज़ा से लोगों को काफी ज़्यदा परिशानी का सामला भी करना पड़ रहा हैं वहीं आवाजाही में भी लोगों को काफी ज़्यदा परिशानी हो रही है दिल्ली उत्तर परदेश समयत पूरे उत्तर भारत में घने कोहरे की चादर विछी हुई है और दिल्ली से सटे ग्रेटर नोईडा में घने कोहरे की वज़ा से एक बस पलट गई है आपको बता दे कि दनकोर थाना छेतर में गलगोटी या यूनिवर्सिटी के सामने बड़ा हाथसा हुआ है बस के आगे चल रहा कंटेनर अचानक रुकने से बस पीछे से टकरा गई और इस हाथसे में करीब 20 लोग खायल है और एक शक्स की मौत भी बताई जा रही है जादा जानकारी के साथ ही हमारे साथ जुड़ चुके हैं सहीद मुपसिर शेयद जिस तरह से ख़बर सामने आई है कि कंटेनर से बस टकराई है हाथसा कैसे हुआ है पिछे से टेज़ बस आगे टकराई है जिसके बताया जा रहा है अठारा से उनिस लोग गंभी रूप से गायल है जिसमें से कुछ को प्राथमी की उफचार के बाद चुकी देदी गई है और एक शक्स की उसमें मौत भी हुई है बताया जा रहा था जो आगे की तरफ बैठा हुआ था उसकी मौत हुई है तकरीबन बारा से चौदा लोग अभी भी गंभी रूप से गायल है तरहे लोगो जिलास्पिदाल में पर्ति किया गया है बेजा गया है और जो प्रिक्रि जिसके वज़ से कोरी की जो चादर है वो तकरीबन आया थे जैसे कि मैं बताया कि 25 मीटर से भी कम की विजिबिलिटी है तो गई नगई इस वाद कभी घान अखना हुआ कि जो ओर स्पीड जो गालियां चलती है उनको खास जो है कि थोड़ा सा एतियाद बरतनी की ज़रोद है जिसकी वज़से यहाथा हुआ कंटेनर रुका जिसकी वज़से ब्रेक लगाए गे ट्रावर के द्वारा बास के लेकिन वह स्पीड होने की वज़से कंटर के पीछे से टकर हुई जिसमें तकरीबन रहा सो निस लोग खायल है कि जैशायर बहुत शुक्री आपका हमार स की मौत भी बताई जा रही है विधाओं और वबस्ताओं के बारे में भी जानकारी ली है सियम योगी का सक्त निर्देश है कि ठंड में कोई गरीब बेसहारा सडकों पर ना सोई इसको लेकर सभी जिलादिकारी को निर्देश दिया गया है आप समय रहते कंबल की खरीदारी कर गरीबों में वित्रण करे और इसी करम में उन्होंने रेलवे स्टेशन पर मौझूद एक रेन बसेर का निरिक्षन किया और मौझूदा लोगों से मुलाकात कर उनका हाल चाल जाना और साथ ही कुछ लोगों से उन्होंने खुद खाने, पीने के पैकेट और कंबल भी वित्रण किये हैं हर जरुवत मंद को जो भी बे साहरा हो या कहीं बाहर से आया है बूला बटका है सडकों पर, पट्रियों पर ठिटूरता वान दिखाए दे उसे रेन बसेरों में पहुचाने की व्यवस्था करें और वहां पर उन्हें सम्माजन नढंग से रहने की व्यवस्था करें दूसरा ग्रामिण छेत्र या सहरी छेत्र है हर जरुवत मंद को कंबल उपलब्द कराने के भी निर्देश दे गये हैं ओनी कपड़े उपलब्द कराने के भी निर्देश दे गये हैं और तीस्ता सरजुनिक अस्थलों पर अलाव जलाने के लिए भी आज मैं यहां पर तीन अस्थानों पर रेन बसेरों का निर्दिक्शन मैंने किया है प्रदेश भर में हर एक नगर निकाय में प्रयाप्त संख्या में रेन बसेरे बनाए गए हैं जिने नगर निकाय, सासन की एजेंसियां, राजश्व विभाग के द्वारा और कुछ जगे स्वेम से भी संगटनों और सामाजिक संगटनों के सयोक से उने संचालित किया जा है, जिससे संभावित भीशन शीत लहरी को ध्यान में रख करके हर एक ब्यक्ति को हम पुक्ता बिवस्था दे सके हैं, और इसी खबर पर हमारे साथ गोरगपूर से हमारे सहयोगी धनेश कुमार हमारे साथ जुट चुके हैं, धनेश रसीम योगी ने ओचक निरिक्षन किय है, धनेश मेरी आवाज आप तक पहुंच पा रही है, धनेश से हम दुबारा संपर करने की कोशिश करेंगे, बता दे आपको कि गोरगपूर से खबर है, जहां पर रेल्वे स्टेशन पर मौझूद रेन बसेरे का और चक निरिक्षन किया गया है, बता दे आपको कि सीम य योगी आधितिनाथ ने गरीबों में कम्मल वित्रण किये हैं, और इसके साथ ही आपको बता दे कि ओचक के दौरान, सीम योगी आधितिनाथ ने सक्त निरिदेश भी दिये हैं, और इसी खबर पर हमारे साथ दुबारा से जुट चुके हैं धनेश कुमार, धनेश सीम में कम्मल वित्रण किये हैं. धनेश जिस तरह से अब ठंड का मौसम है और ठंड में जो आसहाई लोग है, जिनके पास घर नहीं है, वो सडकों पर रहने के लिए मजबूर होते हैं, तो यहाँ पर योगी आधितनाथ की अच्छी पहल देखने को मिल रही है, उन्होंने साफ तोर पर क्या दिया है कि अधनेश से दुबार संपर करने की कोशिश करेंगे, आपको बदा दे कि सीम योगी आधितनाथ में ओचक निरिक्षन किया है और इस दोरान पे वहाँ पर गरीबों में कमल भी वितरण किया है आजादी के अमरित महोचों की कड़ी में गोरकपूर के महंत दिगविजे नाथ पार्क में तिहास रचा गया और जहां पर अमर सैनानियों की याद में उनकी शौरे गाथा का प्रस्तुति करण तिहासिक और देश के सबसे बड़े ड्रोन शो का आयोजन हुआ आयोजन में 750 ड्रोन कैमरों ने काकोरी कांड में ही बलिदानियों की अमर गाथा का सतरंगी रूप से प्रस्तुत कर सबका मन मोह लिया और जिसके गवासियम योगी आतितनाथ भी बने आपको बता रहे कि इससे पहले 500 ड्रोन के साथ सबसे बड़ा शो लखनव के रेजिडेंसी में किया गया था जहां अमर बलिदानियों की शोरे गाथा को प्रस्तुत किया गया था और पूरे साल देश भर में आजादी के अमरित महसों की 75 वर्ष गाड की धूम रही और इशी क्रम में ही आज काकोरी कांड के सननानियों की याद में गोरकपुर के नोका विहार में मौझूद महंत दिग विजे नाथ पार्क में कित एतिहासिक आयोजन हुआ जहाँ 750 ड्रोन कैमरों ने देश की आजादी के नाइकों की याद में सतरंगी छटा विखेरी और जब शो के दौरा नमर शहीदों कुनकाथा को प्रस्तुत किया गया तो वहां मौझूद सभी लोग भाव विभोर होकर वहवा करने को मजबूर हो थे अगर में नगर निगम के ताज महल को एक करोड से ज्यादा रूपे का नोटिस भीजा है और नोटिस में ग्रेकर जलकर और शिवर कर इत्यादी शामिल है अधिकारियों के मुताबिक अगले ग्रेकर के नाम पर करीब डेड़ लाख रूपे का नोटिस पुरातत विभाग के अधिकारियों को भीजा गया है और संरक्षित समारक एत्मा दोला को ही यह नोटेस फोरकोट के नाम से भेजा गया है और इस संबन में पूछे जाने परभारती है पुरातत्त शर्वेक्षन विभाग में अधिक्षब डॉक्टर राजकुमार पटेल ने बताया है कि ताज महल और इत्मा दोला के संबन में भेजे गई नोटेस का जवाब देकर इस्तिति स्पस्ट की जाएगी उन्होंने कहा है कि ताज महल रास्टे समारक है और ये केंद्रो राज्य सरकार की संपत्ती है उन्होंने संभावना जटाई है कि नगर निगम द्वारा करगड़ना के लिए लगाई गई एजनसी की गल्ती से ऐसा हुआ होगा पुर्वत भिहाग नगर निगम को जवाब भेज कर इस्तिती जो है वो स्पस्ट कर देगा और इस बाबत सहाइक नगर आयूप सरीता सिंग ना बताया है कि साइक अंट्रक्शन कंपणी को ग्रह कर गड़ना की जिनमेदारी दी गई है और गूगल मैपिंग के चलते कुछ जगा गड़बड़ी पता चली है जिसके जाच कराई जा रही है पुरवाचल में ठंड में दस्तक दे दी है और ऐसे में महराज गंज में भी कोहरे का साया सड़कों पर साफ तोर पर दिखाई देने लगा है आपको बता दे कि घंज कोहरे की वज़ा से आमजन जीवन अस्त ब्यस्त दिखाई दे रहा है और वही सड़कों पर कम विजिविल्टी के चलते याता यात भी प्रभावित होता दिखाई दे रहा है ऐसे में बढ़ती ठंड को लेकर महराज गंज जीला परिशासन भी सतर के दिखाई दिया और चोग चोराहे पर अलाव की ववस्ता साथ साथ जनपत में रैन बसेरा की ववस्ता को भी चाप चोबंद कडाने में जुटा हुआ है देखिए संदी सर्दी का समय चालू हो गया है नौतर्वा नगरपालिका सर्दी से निबटने के लिए बाहरी आतिरियों के लिए जलकल परस्त में एक रैन बसेरा का निर्माड कराया है वहां मुल्भू सारी सुब्दाओं को मौया कराया गया है जो भी हमारे भाई बाहर से आएं जिनको रहने का ठिकाना नहों हमारे रैन बसेरा में आके यहां रह सकते हैं यहां फर्स्ट रेट के लिए उनके लिए दमाय मौया करायी गई है रहन बसेरा नगर पालिकान नोतन्माग वारा संचालित है यह बीच कज़बे में इस्थित है इसमें नदेश दिये गए हैं कि तो रहन बसेरा में यहां पर स्वक्ष पानी की जो रस्था और यहां का जो शौचाला है उसको और स्वक्ष किया जाए साथी फर्स्ट एड ब स्वक्ष के यहां बसेरा यहां पर इस्थित है और दो तीन और जगों परकिन इसरार ज्खाए बाखिंछ फश्त वाइब तकाठ शिता है रन्बसेरा अच्छी तरह संचालीत है इसी तरह सुनोली में बसड़े पर नगर पंचाइद वारा रन्बसेरा संचालीत है वहाँ भी सम्ची सुधा हैं वह संबन में आवशक विसाने देश अच्छी तरह संचालीत है और बढ़ गई है जाएगी और इसको लेकर लोग आग का सहारा लेकर आग सेकते हुए भी साफ तोर पर नज़र आ रहे हैं वहीं उत्री परदेश के मुख्यमंत्र योगी आधितनाथ में सभी जिलों के जिलादिकारी को सर्दी बढ़ती देखकर सर्दी गलन के बचाव के ल रहन बसेरा, शहर सहित, अन्य जगों पर अलाव जलाने के भी निर्देश दिये गए हैं बांदा के कालू कुआ चौकी अंतरगत तिंदवारी रोड पर मौजद मंडी समिती में खाद लेने के लिए किसान भीशन कडाके की सर्दी गलन में ही तीन बजे रात के लाइन में लगा कर अपनी बारी का इंतजार कर रहे हैं और साथ किसानों ने करमचारियों पर लापरवाही का भी आरोप लगाया है किसानों ने कहा है कि किसान यूरिया खाद के लिए परिशान है और तीन बजे रात से इस तरहा की गलन सर्दी में लाइन लगा के खड़ा है मगर अभी तक khada नहीं मिल पार ही और मामला तहसील सदर बांदा के तिंदवारी जोड मंडि स्मीती बांदा का बताया जा रहा है और इसी ख़बर पर हमारे साथ बांदा से हमारे साह्योगी पंकज तिरपाथी हमारे साथ जुट चुके है जी जी मैं आपको बता दूँ ये मामला सदर तखील पे तिनवारी रोड मंडी समित कामला है जहां कालू कुआ चवगी अंतरगत तिनवारी रोड मंडी समित में खाद लेने के लिए किसान तीन बजे से तीन बजे तो आप कम आ लिए मतलब दो दो दिन से लाइनों में लगे इस तरह की कलाते की सर्दी में और उनको खाड नहीं मिल पा रही तो इसी के चलते आप को बता दे खाड के जो कर्मचारी हैं जो हां के सिंग से रिखर करने वाले कर्मचारी हैं वो खाड को पता नहीं खाड آती है आप पांच सू गोरियान खाद कराये जाती है चाले और नहीं हों पाथि चाले नहीं चाले को बाती है क्योंकि लगातार किसान जो है लेकर परिशान नजर आ रहे हैं तो कहीं ने कहीं इसमें ओगर रूप देखा जाया तो घुटाले का भी कोई रूप है लिए की जी बिल्कुल मैं आपको बतादों जो मंडी समेथे खाद मंडी समेत में के बिज़िक करने तर्मचारी हैं तो कहीं न कहीं विल्कुल एंस नियुटता है कि रहा चछ् tvater करते हैं उश.. करने के बाद पांच या साड़े पांच बड़ी तक मंदी समित की सभी दुकाने बंद कर दी जाती है इसके बाद च्छै बजे के बाद अमेला होने के बाद कहीं न कहीं उस खाद को किसी भी तरह प्राइबेट दुकंदारों को बेच दिया जाता है कुछ दस पटास या सव और मुनाफ़ा लेकर मंदी समित करमितारियों गजारे तभी खाद की इतनी किल्ला पड़ी है और किसान को भाग महया नहीं हो पा रही है पंका जाओ किसानों का इन पूरे मामले पर किसानों को यहीं कहना है कि हम दो दो तीन-तीन दिन दिन से लगातार लाइन में रहते हैं और खाद के ओल चंद ही पचास साथ लोगों को बाटी जाती है, फांट-पांसों मोरिया खाद गोदाम से बेज़ी जाती है, इसके बाद खाद हमको मिल नहीं पाती, तो कहीं न कहीं ये खाद जो है प्राइवेट तौर से मंडी समितिक कर्मिचारियों के दौरा उनको दस- खाद में बेज़ी जाती है, इसलिए किसान खाद के लिए परिशान है, जी, पंगर बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुनने के लिए रहम जानकारी देने के लिए, तो बांदा से आपको ख़बर बता रहे हैं, जहां पर कडाके की ठंड में आप किसान परिशान नज आ रही है, और रात के 2-3 बजे ही वो लाइन में लग जाते हैं, लेकिन लाइन में लगने के बावजूद, लंबी-लंबी लाइने लगने के बावजूद उनको खाद नहीं मिल पा रही है, जिसे किसान काफी ज़्यादा परिशान ना सरा रहे हैं यूपी के बुल्डोजर बावा, योगी आधितनाध की सरकार में भी प्राइविट अस्पताल और इसके साथ ही सेंटर में गयर कानूनिक कार्रे करने से बाज नहीं आ रहे है, ब्रून लिंक परिक्षन करना कानूनन अपराद है, लेकिन बावजूद इसके कुछ नीजी अस्पताल संचालक चंद पैसो की लालच में भून लिंक की जाच कर गलत काम करने की वाज नहीं आ रहे हैं, और इसी कड़ी में ही तैसिल खेर के गाउं नुरपुर में संचालित नीजी, पुश्पांजली अल्टरा साउंड सेंटर पर यूपी और हरियाना परिशासन की स से बड़ी तादाद में पत्रों की बरांदी है, वो भी की गई है, जबकि नायब पैसेलदार ने कहा है कि जब छापा मारी की गई, तो मौके पर जो ऑपरेटर मिला, वो टेक्नीशल था और इसको लेकर भी उन्होंने कहा है कि गया तरीके से जाच कर रहा था, और वहीं से सेंटर के संचालक के खिलाफ मुकर्दमा दर्ज करवाया गया था, और साथ ही तीन लोकों को मौके से गिरफतार भी कर लिया गया है। लिंग जाच का ग्रहो का परदाफास किया है, यह कपल में पुस्पांजली अल्टरासाउंड सेंटर है, जीसमें गई तरूटियां मिली है, इन्होंने जो नियम के तहत, प्येंटी के तहत, एक तो टेक्नीशियन जो डेक्टर के नाम रेइस्टर्ड है, वो रेइस्टेश है, तो उसको लडगा मताया है. वद भी कराया है, लेकिन उनके द्वारा कोई कारवाई नहीं की जाती है, साथ दोर से देखाया है कि उनकी मिली बद से ये काम होती रहते हैं. ऐसा ही एक मामला ठाना टपल चेत्र के नूरपुर गाओं का देखने को मनाया है, जहाँ पर भारी राजडी की स्वास्तवाग की टीम है, उनके इच्छानी स्वास्तवाग को तूचना दी उठ्वाग की टीम को लेकर के तावर तोर कारवाह 회keं करते हुए, जो अल्टर सा निल्टर यह तरी नमर्पीज चल रहा है जैं बिल्कुल जैसा कि मैं आपको बता दोधादी काफी लंबे समय से लिए जो गाओं पड़ता है नूर बॉर्पूर्पूर्ष में काफी लंबे समय से चल रहा है था आला कि कई बार शिकायते भी होती है लेगन जो प्रक्ष वास जनानी नहीं होती जब तक उची आंख नहीं गुलती है जब कोई घटना वहाँ घट जाती है उसके बाद कारवाई करना शुरू करते हैं अलाकि साथ तर देखा जाता है कि अलीगड स्वाथ की मिली वर्श के चलते हैं अलिगड में जो है काफी ऐसे ऐसे अल्टरसावंड चल लें जिन में जो है बहर की टीम है बहर ही राज्जी की टीम आगा करके कारवाई कर रही है लोकल की टीम जो है तमासा देखती रहती है आकाश बौबे शुक्रिया आपका मारे से जुड़ने के लिए रहम जानकारी देने के लिए तो आपको बता दे कि आवेद तरीके से ही अस्पताल चल रहा था और तीन लोगों को फिलहाल पुलिस ने गिरफतार कर लिया है काश बौबे एक सनकी पती ने पतनी के माई के चले जाने के नराज होकर खुद को गोली मार ली है और जहां गंभीर हालत को देखते हुए चिकित सकों ने बहतर उपचार के लिए लीगर मेडिकल कॉलेज को रैफर कर दिया है घटना काश गन सदर कोतवाली छेतर के नरोली गाउं की बताई जा रही है फिलाल इस बुलेटर में इतना ही खबरों का सिलसिला लगाता जारी है आप देखते रहिए न्यूस वल इंडिया